Welcome to English Baba channel. Class 6 civics से एक चैप्टर है rural livelihoods. आज हम करेंगे इसके ncert solution और question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए। You have probably noticed that people in Kalpattu are engaged in a variety of non-farm work. List 5 of these. सबसे पहले क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन कह रहा है कि आपने ये नोटिस किया होगा जब आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा कि कलपट्टू में भाई बहुत सारे लोग तो फार्मिंग करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन उसके अलावा भी जो नॉन फार्मिंग वर्क हैं वो कौन-कौन से हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं चिल्ड्रन, बास्केट बनाते हैं जैसे ये आंटी बना रही है। कुछ लोग बुलक कार्ट बनाते हैं, ये वाली जो गाड़ी होती है बैलगाड़ी। कुछ लोग वीविंग, कपड़ा बनाने का, दरी बनाने का काम करते हैं। कुछ लोग छोटी मोटी दुकान चलाते हैं साइकिल वगैरह रिपेयर करने की, हाँ। कुछ लोग कपड़े धोते हैं। तो इस तरह के जो नॉन फार्मिंग वर्क हैं वो करते हैं। तो आंसर कैसे लिखोगे आप? आंसर में लिख दोगे आप मेकिंग बास्केट्स, है ना, टोकरी बनाना, पॉट बनाना, बर्तन वगैरह, ब्रिक, ब्रिक्स बनाना, ब्रिक्स मतलब ईंटें बनाना, बुलक कार्ट अभी हमने देखा था बैलगाड़ी। जो छोटे मोटे स्कूल हैं वहां पर कुछ लोग पढ़ाते हैं ट्यूशन। वॉशिंग क्लोथ्स अभी हमने देखा था कपड़े धोते हैं। वीविंग अभी हमने देखा था दरी वगैरह कपड़ा बनाते हैं, साइकिल वगैरह को रिपेयर करते हैं। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख देंगे। Next question, list the different type of people you read about in Kalpattu who depend on farming. अब देखो क्वेश्चन को समझना जरूरी है। आपको उन अलग-अलग लोगों के नाम बताने जो कलपट्टू में रहते हैं और फार्मिंग में डिपेंड करते हैं। Who is the poorest among them and why, और इनमें सबसे ज्यादा गरीब कौन है और क्यों। तो गाइस अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा है तो तीन तरह के फार्मिंग वाले लोग थे। एक ऐसे जो भाई साहब बहुत बड़े लैंड ओनर हैं, जैसे ये अंकल जी दिखाई दे रहे हैं आपको। एक ऐसे हैं बेचारे बिल्कुल इतने गरीब हैं, इनके पास बिल्कुल भी जमीन नहीं है, जो इनके खेतों में काम करते हैं। और एक और हैं जो स्मॉल फार्मर है, उनके पास जमीन तो है लेकिन बहुत कम है, वो बेचारे अपनी जमीन पर थोड़ी बहुत खेती खुद ही कर लेते हैं। तो आंसर कैसे लिखोगे? Different types of people who depend on farming, जो फार्मिंग पे डिपेंड करते हैं वो कौन-कौन है? लैंडलेस फार्मर, ऐसे फार्मर जिनके पास बिल्कुल भी जमीन नहीं है। स्मॉल लैंड ओनर जिनके पास थोड़ी सी जमीन है बस, और बिग लैंड ओनर्स, और कुछ ऐसे हैं जिनके पास इतनी जमीन है बहुत ज्यादा कि उस, उस जमीन पे काम करने के लिए वो लोग आते हैं जिनके पास अपनी खुद की जमीन नहीं है, जैसे कि यहाँ है।
अब एक और क्वेश्चन पूछ रहा था, इसमें सबसे गरीब कौन है और क्यों है? तो देखो, जिनके पास बिल्कुल भी जमीन नहीं है वो सबसे गरीब है, क्योंकि उन्हें इस आदमी पर डिपेंडेंट रहना होता है, जो अमीर आदमी है, जो लैंड ओनर है। Landless farmers are the poorest, सबसे ज्यादा गरीब कौन है? लैंडलेस, जिनके पास जमीन नहीं है। Because they have to depend on land owners, क्योंकि उनको लैंड ओनर्स के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है फॉर देयर फार्मिंग जॉब, अपनी फार्मिंग जॉब के लिए। Next question, imagine you are a member of a fishing family. Children, अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा तो इसमें बताया गया है कुछ लोग आसपास के गांवों में फिशिंग करते हैं। फिशिंग मतलब मछली पकड़ते हैं, उनको बेचते हैं, जिससे अपना घर चलाते हैं। अगर वो कह रहा है कि अगर आप फिशिंग फैमिली के पार्ट हो, उसके मेंबर हो, and you are discussing whether to take a loan from the bank और an for an engine, what would you say? तो अगर अब आपको पैसों की जरूरत है, आपको एक बोट खरीदनी है इंजन वाली, तो आप लोन किससे लेना पसंद करोगे, मनी लेंडर से या बैंक से? चिल्ड्रन, मनी लेंडर एक ऐसा पर्सन होता है गांव में जिसके पास थोड़ी जमीन जायदाद होती है और वो गरीब लोगों को जरूरत पड़ने में पैसा देता है। ये तो अच्छी बात है, लेकिन दिक्कत क्या है कि ये इंटरेस्ट यानी कि ब्याज बहुत लेता है, उल्टा सीधा ब्याज लेता है, दूसरों की मजबूरी का फायदा उठाता है। उधर बैंक क्या करती है, बैंक आपकी मजबूरी का कभी फायदा नहीं उठाती, क्योंकि bank rules and regulation follow करती है, जिसको आरबीआई ने क्या किया हुआ है, जो रूल्स बनाए हुए हैं उनको आरबीआई की जो गाइड गाइडलाइंस होती हैं उनके अंदर काम करती है, और जो इंटरेस्ट है वो भी कम लेती है। अगर आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं पता तो समझा दें। जैसे मान के चलो आपने मनी लेंडर से सौ रुपए लिए उधार, तो हो सकता है वो सौ रुपए के बदले में आपसे डेढ़ सौ रुपए ले ले या एक सौ चालीस रुपए ले ले, सौ रुपए तो उसके और चालीस रुपए ब्याज। लेकिन अगर आप बैंक से लेने गए तो बैंक कहेगी बस हमें तो एक सौ पंद्रह रुपए दे देना, सौ हमने आपको दिए थे, बस हमें पंद्रह रुपए ज्यादा दे देना। तो बैंक क्या करती है, आपसे जो इंटरेस्ट लेती है वो कम लेती है। तो आप क्या सजेस्ट करोगे अपनी फैमिली को? हम ये सजेस्ट करेंगे कि हम बैंक से लोन ले लें क्योंकि ये हमें कम इंटरेस्ट पे लोन दे देगी। तो आंसर कैसे लिखोगे? I would say that it is better to take a loan from bank. मैं तो अपनी फैमिली को ये कहूंगा कि बैंक से लोन लेना ज्यादा सही होगा। क्यों? Because money lenders usually charge high rate of interest. क्योंकि जो मनी लेंडर्स होते हैं वो ज-, ज्यादातर बहुत ज्यादा हाई इंटरेस्ट लेते हैं, ज्यादा ब्याज लेते हैं। गाइज, अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक लाइक कर दो। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. Next question.
Poor rural labourers like Tulsi Thulasi often do not have access to good medical facilities, good schools and other resources. अब चिल्ड्रन इस चैप्टर में एक एग्जाम्पल दिया है एक ऐसी लेडी का जो कि उनके पास जमीन नहीं है, तो वो किस रिच लैंड ओनर की जमीन पर काम करती है। ना तो उनके बच्चे अच्छे स्कूल में जा सकते हैं, ना उनके पास अगर वो बीमार पड़ जाए अच्छे हॉस्पिटल्स की मेडिकल फैसिलिटी है, ना अच्छे रिसोर्सेज है। You have read about inequality in first unit of this text. अब आपने पढ़ा ही है कि हमारे देश में इनइक्वालिटी बहुत है, यानी कोई बहुत अमीर है और कोई बहुत ज्यादा गरीब है। The difference between her and Ramalingam is one of inequality. अब रामालिंगम कौन है? जिसके पास बहुत ज्यादा जमीन है, है ना, बहुत बड़ा लैंड ओनर है। और तुलसी कौन है? उसके घर पे उस पर कोई बिल्कुल भी जमीन नहीं है। Do you think this is a fair situation? क्या आपके हिसाब से ये बिल्कुल सही है? नहीं यार, बिल्कुल भी सही नहीं है। देखो थोड़ी बहुत जमीन तो सबके पास होनी चाहिए ताकि वो अपनी खुद की खेती कर पाए। What do you think can be done, discuss in class. और क्या किया जा सकता है? तो आंसर कैसे लिखेंगे? पहले तो उसने पूछा था क्या आपको लगता है कि ये सिचुएशन फेयर है, तो आंसर लिख देना no, this is not fair situation, ये फेयर सिचुएशन नहीं है। All are equal in the eyes of the constitution. हमारा जो संविधान है, है ना, भारत का जो कानून है, संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन की नजर में सब बराबर है। It is the duty of the government to provide basic facilities like compulsory free primary education. भाई ये तो गवर्नमेंट की ड्यूटी है ना कि जो गरीब लोग हैं उनके बच्चों को भी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराए, कंपलसरी कर दे प्राइमरी एजुकेशन और फ्री कर दे, बेसिक मेडिकल फैसिलिटीज भी प्रोवाइड कराए और कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड कराए ताकि ये लोग किसी के प्रेशर में ना रहें। What do you think the government can do to help farmers like Sekhar when they get into debt? Discuss. अब इसमें एक और चीज दिखाई गई है, ऐसे फार्मर जिनके पास कम जमीन है, जो अपनी जमीन पे ही खेती करते हैं, जैसे ये दिखाई दे रहे हैं हमको यहाँ पे। लेकिन कभी-कभी इनको भी पैसों की जरूरत पड़ती है और बेचारा एक जगह से पैसा उठाते हैं, दूसरी जगह देते हैं, फिर दूसरी जगह से, तो इस तरह से उधार के चक्कर में फंसते जाते हैं। इसको डेट ट्रैप बोला जाता है। तो गवर्नमेंट इनके लिए क्या कर सकती है? तो गवर्नमेंट इनके लिए क्या क्या कर सकती है? Provide subsidies for fertilizers and pesticides. किसी भी किसान को अपने खेत के लिए फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स की जरूरत पड़ती है, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है? इनको सब्सिडी प्रोवाइड कर सकती है। अब सब्सिडी क्या होता है? जैसे कोई चीज सौ रुपए की है तो उसको सत्तर रुपए में ही दे दे, टैक्स वैक्स ना लगाए। प्रोवाइड लो इंटरेस्ट लोन्स, अगर इन लोगों को पैसों की जरूरत पड़े तो बहुत ही कम इंटरेस्ट पे इनको लोन दे दिया जाए। प्रोवाइड मिनिमम सपोर्ट प्राइस, इसको एमएसपी भी बोला जाता है।
कि किसान मजबूर ना हो कि अपनी फसल किसी एक ही पर्टिकुलर आदमी को उसके प्रेशर में बेचे। गवर्नमेंट ये कह दे कि आपका जो भी अनाज पैदा होगा उसको हम खरीद लेंगे, ठीक है, तो एमएसपी भी प्रोवाइड की जाए। गाइज इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। For a farmer taking loan from dash is better option. किसी भी फार्मर के लिए कहाँ से लोन लेना ज्यादा अच्छा रहेगा, बैंक से लोन लेना जो कम इंटरेस्ट पे पैसा देते हैं, या मनी लेंडर से जो ज्यादा इंटरेस्ट पे। आप अपने आंसर में चाहो तो पूरा लिख देना या आप लिख देना ए या बी, कमेंट में मैं समझ जाऊँगा, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे कमेंट में। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.